हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? मैं pkmishra आप लोगों का लेट्स स्कोर में वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज हमारा जो टॉपिक है, जो हम पढ़ने वाले हैं, वो है Landutilisation के बारे में। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, this is about landutilisation। Friends, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि लैंड, हम लोगों ने लैंड रिसोर्सेज वाले टॉपिक में, यानी पिछले टॉपिक में ही पढ़ा कि जो लैंड है वो फाइनाइट मैग्नीट्यूड में, यानी लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल है। पॉपुलेशन हमारी बढ़ रही है बट लैंड उतनी की उतनी ही है, राइट। इसलिए लैंड का यूटिलाइजेशन समझना बहुत ही ज़रूरी है कि हमारी कंट्री में जो टोटल लैंड अवेलेबल है हम उसको किस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं या यूज़ कर रहे हैं। तो जो Landutilisation का जो हमारा टॉपिक है, इसको हम लोग एक फॉर्मूला तो नहीं बोलेंगे, एक कॉमन सेंसिकल है, उस ट्रिक से समझने की कोशिश करते हैं और याद करने की कोशिश करते हैं Landutilisation वाले टॉपिक को। आइए देखते हैं। सो Landutilisation बेसिकली एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि Landutilisation हम लोग पांच तरीकों से कर रहे हैं। ये पांच तरीके कौन-कौन से हैं, आइए हम लोग देखते हैं। बेसिकली हमारी कंट्री में, आई थिंक किसी भी कंट्री में Landutilisation का ये पांच ही तरीका होता है, ये यूनिवर्सल फेनोमेना है। आइए देखते हैं ये पांच तरीके कौन-कौन से हैं। इस हम लोग स्पेशली इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ रहे हैं तो हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे और इसी पे फोकस करेंगे। सो ये पांच, किन पांच तरीकों से हम लोग लैंड को यूटिलाइज कर रहे हैं इंडिया में, आइए देखते हैं। तो ये है, इसकी हेल्प से हम लोग पढ़ेंगे F, F, N, L, O. इसको दोस्तों आप लोग थोड़ा सा फनी टाइप का लगेगा, लेकिन it will definitely help you कि जो Landutilisation है उसको याद करने में, समझाओ, सम, समझने का काम तो हम लोग बाद में करते हैं, बट एक बार देख लेते हैं कि हमारी कंट्री में जो टोटल लैंड अवेलेबल है उसको हम किन पांच तरीकों से यूज कर, आ, कर रहे हैं। तो ये पांच तरीकों को याद करने के लिए एक थोड़ा सा एक ट्रिक है जिसको हम <clears throat> एफ एफ एन एल ओ के नाम से जानते हैं। आइए हम लोग ये कौन से हैं पांच। पहला हम देख, first F, first F stands for forest, second F stands for fallow lands. देखते हैं कहां पे है, ये रहा फैलो लैंड्स। तो एक एफ के बाद दूसरा एफ आसानी से याद हो जाएगा। फर्स्ट हो गया फॉरेस्ट, दूसरा हो गया फैलो लैंड्स, तीसरा है हमारा N which is net sown area, और net sown, net sown area and gross cropped area दोनों को हम क्लब करके पढ़ लेंगे और दोनों रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स हैं। उसके बाद आता है L, right. L means land not available for cultivation, और उसके बाद आता है ओ, O means, आइए देखते हैं, O means other uncultivated land. तो एक बार देखते हैं कि भाई F F N L O, right, इसको शॉर्ट में ऐसे बोल सकते हैं हम लोग, F F N लो, L O लो। तो फर्स्ट हो गया फॉरेस्ट, दूसरा हो गया फैलो लैंड्स, तीसरा हो गया हमारा नेट सोन एरिया, और L is land not available for cultivation and O is other uncultivated land, right. चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और इसको ना एक डायग्राम की हेल्प से हम लोग समझते हैं। ये रही हमारी नेक्स्ट स्लाइड। तो डायग्राम हमारा ये है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान से सुनेंगे तो डेफिनेटली समझ में आ जाएगा फर्स्ट टाइम में ही। सपोज ये हमारा जो है, हमारी कंट्री में ये जो अवेलेबल लैंड है, ये टोटल लैंड है, इसके हेल्प से हम लोग समझते हैं। तो एक पार्ट हमारा अवेलेबल हो गया, मतलब इस पीस ऑफ लैंड को हम लोग as a forest, as a forest हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा F stand for fallow lands, तो मान लेते हैं इतने को हम फैलो लैंड्स की तरह यूज कर रहे हैं। तीसरा हमारा क्या था, नेट सोन एरिया। तो मान लेते हैं कि हमारा नेट सोन एरिया ये है, नेट सोन एरिया। अब हमारे पास बचता है L and O. L stand for land not available for cultivation. तो इसको ऐसे कर लेते हैं, ये है land not available for cultivation, land not available for cultivation. और पांचवा वाला क्या है, सीक्वेंस। एक बार आपको याद रहेगा तो किसी भी सीक्वेंस में लिख सकते हैं। सीक्वेंस आप चाहें तो जो एनसीईआरटी में दिया है उसी सीक्वेंस को फॉलो करके लिख सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा एफ एफ एन एल ओ का तरीका थोड़ा सा इजी हो जाता है, नहीं तो आप लोग भूलते रहते हैं, कोई भी भूल सकता है, हम लोग भी भूलते थे जब पढ़ाई करते थे, लंबे लंबे आंसर भूल जाते थे, राइट। तो अदर जो हमारा ओ है, लास्ट का ओ क्या है, अदर अनकल्टिवेटेड लैंड। तो देखते हैं, ये हो गया हमारा अदर अनकल्टिवेटेड लैंड। तो हमारी कंट्री का जो टोटल लैंड है आप लोगों ने देखा इन पांच तरीकों से यूज हो रहा है, ठीक है। अब आइए चलते हैं पिछली स्लाइड पे और इसको अच्छे से डिटेल में समझते हैं, राइट। एक चीज आप लोग यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि फॉरेस्ट का तो कोई डिवीजन नहीं है, ये सारा ये सारी लैंड फॉरेस्ट के लिए यूज हो रही है। दूसरा हमारा फैलो लैंड्स है, फैलो लैंड्स में भी आप लोग जानते हैं दो कैटेगरी आती है, current fallow land and Current fallow land and other than current fallow land, right. उसी तरीके से नेट सोन एरिया में ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया भी है। उसी तरीके से अदर अनकल्टिवेटेड लैंड के तीन यूजेस हैं, तीन तरीके से यूज होते हैं। अदर अनकल्टिवेटेड लैंड तीन तरीके से यूज करते हैं। इसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं P L C. P stand for pasture, L stand for land for miscellaneous crop, trees and groups, and C stands for culturable waste land, right? And इसमें अगर हम देखें land not available for cultivation में, land not available for cultivation में इसके दो टाइप्स हैं। एक तो barren and waste land, barren and barren and barren and waste land, और एक है हमारा land which is land on which we have built buildings, schools, hospitals, basically institutions. तो आइए पिछले स्लाइड पे चलते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप लोग चाहें तो इसको ना, ये बड़े ही काम का है, सच बता रहा हूँ। आप लोग एक बार अगर प्रैक्टिस करेंगे तो you people will definitely benefit from it, it's my experience. तो आप लोग चाहें तो एक बार वीडियो को पॉज करके इसे अच्छे से समझ सकते हैं और लर्न भी कर सकते हैं, क्योंकि एसएसटी में लर्निंग एक मेजर इशू होता है। चलिए दूसरी स्लाइड, बेसिकली पहली स्लाइड पे चलते हैं। तो हमारी फर्स्ट स्लाइड आ चुकी है एंड हम लोग नाउ डिटेल में पढ़ेंगे अपने एफ एफ एन एल को। तो पहला है land resources are used for the for the following purposes, for the following purposes. तो इसमें क्या क्वेश्चन बन सकता है? इसमें तीन नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। पहला क्वेश्चन हमारा हो सकता है कि how are land resources used, explain with example. दूसरा क्वेश्चन आ सकता है for what purposes are land resources used. Basically जो हमारी कंट्री में जो टोटल लैंड है, जो टोटल हमारी कंट्री का लैंड मास है, उसको हम किन किन तरीकों से इस्तेमाल करते हैं, वही हम इस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं Landutilisation में। आइए देखते हैं। तो पहला तो हो गया फॉरेस्ट।
तो ये देखिए फॉरेस्ट, हमारी कंट्री के एक हिस्से पे फॉरेस्ट अवेलेबल है। बेसिकली हमारी कंट्री का जो टोटल एरिया है 3.28, उसका 23-24% अभी फॉरेस्ट कवर है। तो पहला ये हो गया हमारा। दूसरा हमारा है <clears throat> land not available for cultivation, यानी लैंड तो है बट हम इस पे कल्टीवेशन कर ही नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते भैया, आइए देखते हैं। इसके दो टाइप्स हैं, आप आप लोग प्लीज ध्यान दीजिए, आ, ये आ, वन मार्कर में आ सकता है। पहला है बैरन एंड वेस्ट लैंड। अब ये बैरन एंड वेस्ट लैंड, इसको बड़े सिंपल आप लोग समझ सकते हो। बैरन एंड वेस्ट लैंड का बेस्ट एग्जांपल है डेजर्ट। दिमाग में एक चीज रख लो, डेजर्ट, और आपका डेजर्ट रहा ये। डेजर्ट में आप लोग, डेजर्ट में बेसिकली राजस्थान का डेजर्ट, वहां की ये पिक्चर है। डेजर्ट में क्या क्या ग्रो होता है? थॉर्नी बुशेस, राइट, या बबूल ट्री ग्रो होता है, वो भी थॉर्नी ही होता है, और तो कुछ ग्रो ही नहीं सकता, राइट। तो land not available for cultivation, ये तो नेचर नेचर की वजह से ऐसा हो गया कि वहां की लैंड टोटली इनफर्टाइल है, उस लैंड पे एग्रीकल्चर करने के लिए आप सोच भी नहीं सकते, राइट। तो पहला हमारा ये हो गया under the category of land not available for cultivation, barren and waste land हो गया। दूसरा हमारा इस दूसरा पॉइंट हमारा पहला पॉइंट हो गया, दूसरा पॉइंट हमारा इसी कैटेगरी में है land put to non agricultural uses. ये लैंड हम लोग हम लोग आप लोग, मैं, मतलब हम सारे लोग अदर पर्पसेस के लिए लैंड तो अवेलेबल है, एग्रीकल्चर भी हो सकती थी या कुछ समय पहले सोचो जहां पे आपका स्कूल आज है ट्वेंटी इयर्स पहले, फिफ्टी इयर्स पहले, या जहां आज आप या हम रह रहे हैं फिफ्टी इयर्स पहले हो सकता है वहां पे जंगल रहा हो। आप लोग अपने पेरेंट्स से, स्पेशली नानी जी, दादी जी या दादाजी से बात कर सकते हैं। उस लैंड पे एग्रीकल्चर होती थी, राइट, लेकिन या वहां हाँ एग्रीकल्चर होती रही होगी, लेकिन और आप लोग देखें ना, एक रूरल एरिया में देखिए एक ट्रेंड चलता है कि लोग अपने जो एग्रीकल्चरल लैंड होती है, या नोएडा ग्रेटर नोएडा देख लीजिए, मतलब जब सिटीज एक्सपैंड होती है तो क्या होता है, जब सिटीज एक्सपैंड होती है तो जरूरी नहीं हमेशा, कभी कभी मीन्स कभी कभी क्या मोस्टली ये होता है कि जो एग्रीकल्चरल लैंड है उस पर हाउसेस बन जाते हैं, कॉलोनी डेवलप हो जाते हैं, न्यू एस्टेब्लिशमेंट बन जाते हैं, समटाइम्स इंडस्ट्रीज डेवलप हो जाती हैं, राइट। तो हम लोगों ने ये लैंड तो है, लेकिन हम लोगों ने इस पर क्या क्या बना लिया, हमने रोड्स बना रखी, हमने फैक्ट्रीज स्टैब्लिश कर रखी है, हमने स्कूल्स खोल रखे हैं, हमने हॉस्पिटल्स बना रखे हैं, हमने शॉपिंग मॉल्स बना रखे हैं, राइट। तो आई होप ये क्लियर हो गया। तीसरा हम लोग देखते हैं, जो है हमारा तीसरा <clears throat> अदर अनकल्टिवेटेड लैंड। ये जो अदर अनकल्टिवेटेड लैंड है इसमें हम फैलो लैंड को, अभी हम फैलो लैंड की चर्चा नहीं करते हैं, जब हम फैलो लैंड पहुंचेंगे तब समझे, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। तो अभी हमारा तीसरा है अदर अनकल्टिवेटेड लैंड। इसके थ्री डिवीजन है। जैसे दोस्तों हम लोग जो डायग्राम बना रहे थे अभी उस स्लाइड पे, तो अदर अनकल्टिवेटेड लैंड का हम लोगों ने एक छोटा सा देखा था फॉर्मूला। अदर अनकल्टिवेटेड लैंड को आप लोग पीएलसी, पीएलसी के फॉर्म से याद करिए। अदर अनकल्टिवेटेड लैंड को यहां पे मैं लिख रहा हूं दोस्तों, ये हेल्प जरूर करेगा रिकॉल करने में, पीएलसी। अब आइए देखिए पीएलसी का फुल फॉर्म क्या है, डेफिनेटली हेल्प करेगा, डोंट वरी। हाँ हाँ आप सही बोल रहा हूं, आप ट्राई करिएगा। So first, first P stands for permanent pasture and grazing land. हमारे पास कुछ लैंड रिजर्व रखी जाती है, आ, जो लोग रूरल एरियाज से हैं या सेमी अर्बन एरियाज से हैं। आई थिंक मेट्रोज में तो I don't know, but semi semi urban areas में एंड रूरल एरियाज में कुछ ऐसा you know patch of land होता है जो जानवरों के घास खाने के लिए। अरे आप लोगों को वो लॉर्ड कृष्णा जो नटखट थे बचपन में, शरारती थे, वो हालांकि बड़े होके भी शरारती थे, वो अपनी गायों को अपने फ्रेंड के साथ अपने गायों को चराने के लिए ले जाते थे ना, तो एक डेडिकेटेड पास्चर लैंड होती थी और होती है अब भी। मेट्रोज में आई थिंक नहीं होती है क्योंकि मेट्रो सिटीज़ में हम कैटल्स को आई थिंक नहीं रखते हैं, I don't know much. तो पहला हो गया हमारा permanent pastures and grazing land. दूसरा है हमारा इसी में दूसरा L, land under miscellaneous tree crops, tree crops groups. इसको समझते हैं। मिसलेनियस लैंड तो है, उस पर मिसलेनियस ट्री क्रॉप ग्रुप्स है। इसका सबसे आसान सा एग्जांपल ले लीजिए, इस पर एग्रीकल्चर नहीं होती, इस पर ट्रीज होते हैं, ग्रुप्स होते हैं। इसका बहुत ही आसान एग्जांपल है बैम्बू, बैम्बू प्लांट। ऐसी लैंड पे बैम्बू प्लांट हो सकता है। और क्या हो सकता है, आप लोगों ने देखा होगा कि विलेजेस में एक थैच्ड रूफ होता है, उस घास, उस जो जो पर्टिकुलर ग्रास होती है, जो घास होती है, उसको अलग अलग एरियाज में अलग अलग नाम से जानते हैं लो, लोग। हाँ, अलग अलग एरियाज में, मतलब अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नाम से जानते हैं, बट आप लोग पहचान पाएंगे अगर आप लोग इस पे ध्यान दें तो। ये देखिए, ये जो हट है बेसिकली या झोपड़ी है, ये देखिए ये जो एरिया है ये उसी ग्रास या घास का होता है, ठीक है।
एक तो बैम्बू ट्री, बैम्बू ट्री बोल लीजिए, और दूसरा ट्री नहीं प्लांट होगा, एंड दूसरा हमारा हो गया ये थैच्ड रूफ के लिए जो ग्रास आती है। तो इसका एग्जाम्पल हो गया land under miscellaneous tree crops group. अच्छा, इस करा कि not included in net sown area, हालांकि हमने प्रॉमिस किया कि नेट सोन एरिया की बात नहीं करते हैं, पहले कॉन्सेप्ट समझ लेंगे फिर यहाँ पे आएंगे, फिर भी हल्का सा बता देता हूँ। इस पे एक्चुअली ना क्योंकि क्रॉप्स हम ग्रो नहीं करते ना, ठीक है। आइए अब हमारा तीसरा है पी, हमारा पी हो गया, हमारा एल हो गया, अब हमारा C, C is culturable waste land. अब एक कल्चरेबल वेस्ट लैंड क्या होती है, क्या इस पे एग्रीकल्चर हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। फिर आप कहोगे सर हो सकती है तो क्यों नहीं करते? इस पे एग्रीकल्चर करना बड़ा ही टफ होता है, मीन्स इनपुट कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है और आउटपुट कोई गारंटी नहीं है, जीरो भी हो सकता है, माइनस में भी जा सकता है, राइट। अब दो टर्म्स आ गए हैं जो आपको दो जगह वेस्ट लैंड दिख गई। अब आप लोग दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा सर इन दोनों वेस्ट लैंड में क्या फर्क है, देखते हैं दोनों कौन कौन से वेस्ट लैंड है, आइए देखते हैं। एक तो हो गया हमारा कल्चरेबल वेस्ट लैंड, दूसरा हमारा हो गया ये वेस्ट लैंड। बेसिकली जो बैरन एंड वेस्ट लैंड होता है उस पर तो हम लाख कोशिश कोशिशें कर लें और कितनी भी एडवांस्ड और न्यू टेक्नोलॉजी बना लें, हम उस पर क्रॉप ग्रो ही नहीं कर सकते। अभी तक का तो ऐसा ही है, राइट। ये दोनों वेस्ट लैंड में हम लोग फर्क समझ रहे हैं। जबकि जो कल्चरेबल वेस्ट लैंड है, अगर हम इस पर ट्राई करें मॉडर्न टेक्नोलॉजी की हेल्प से, हम थोड़ा बहुत श्रब्स या वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं। इन दोनों में ये फर्क है। तो देखिए इस पर भी क्वेश्चन आ, आ सकता है। आ, अभी पहले दू, दूसरे और तीसरे पॉइंट को देखते हैं, फिर एक्सप्लेनेशन हम लोग आगे आ, देखते देखेंगे जरूर। इसके टाइप्स आ सकता है कि types of land not available for cultivation, एक या दो नंबर का हो सकता है। इस पे आ सकता है कि types of other uncultivated land बताइए, तो आप पीएलसी याद रखिएगा, उसकी हेल्प से आप लोग इसे अटेम्प्ट कर पाएंगे। P is for permanent pasture, L is for land available for miscellaneous tree crop groups and C is for culturable waste land. अब हमारा आता है तीसरा, सॉरी तीसरा नहीं चौथा, चौथा है हमारा फैलो लैंड्स। फैलो लैंड्स दो होते हैं, जैसा कि हम लोगों ने शुरू में ही समझा था। दो तरह के फैलो लैंड्स होते हैं, current fallow lands and other than current fallow lands. आइए देखते हैं करंट फैलो लैंड क्या होता है, दिमाग में सवाल आ रहा होगा। करंट फैलो लैंड वो लैंड होती है जिसमें लगभग वन ईयर या लेस देन वन ईयर से एग्रीकल्चर नहीं हो रही है।
एंड करंट फैलो लैंड क्या होता है, other than current fallow land क्या होता है? Other than current fallow land वो होती है जिसमें कि लगभग एक साल से ज्यादा, एक साल से पांच साल के बीच में कल्टीवेशन ही नहीं की गई है। एंड करंट फैलो लैंड क्या होता है? एक साल से कम। और एक और कॉन्सेप्ट इसमें अभी आने वाला है एग्रीकल्चरल ईयर का, उसको भी हम लोग समझेंगे। आइए देखते हैं। तो फैलो लैंड्स के दो टाइप्स हो गए, फैलो लैंड्स के दो टाइप्स हो गए हमारे। पहला हो गया करंट फैलो, दूसरा हो गया other than current fallow. Current fallow क्या होता है? The piece of land which is left uncultivated for one, ध्यान दीजिएगा, फॉर वन और लेस देन वन, ये याद कर लीजिए। करंट फैलो लैंड में क्या है? फॉर वन और less than one agricultural year. ये नया कॉन्सेप्ट आया है आप लोगों के लिए। आप लोग कह रहे होंगे सर हमने न्यू ईयर सुना था, हैप्पी न्यू ईयर सुना था, फाइनेंशियल ईयर सुना था, ये एग्रीकल्चरल ईयर भी होता है। हाँ जी, एग्रीकल्चरल ईयर भी होता है। एक्चुअली आप लोग जानते हैं इसका, आपने, आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस पढ़ रखा है। ये एक्चुअली ये जो एग्रीकल्चरल ईयर होता है ना, हमारी कंट्री में एग्रीकल्चरल ईयर जुलाई, जुलाई से शुरू होकर के जून, इसे हम लोग यहाँ पे दूसरे पेज पे चलते हैं, दूसरे स्लाइड पे चलते हैं। बेसिकली हमेशा बुक से पढ़ने की आदत रही है आप लोगों के ज़माने में, मॉडर्न टेक्नोलॉजी आ गई है तो हमेशा पेज ही मुंह से निकलता है। तो हमारी दूसरी स्लाइड आ गई है। दूसरी स्लाइड में हम लोग समझते हैं कि ये एग्रीकल्चरल ईयर क्या होता है। एक्चुअली ये आपको कॉन्सेप्ट को समझने में हेल्प करेगा। देखते हैं एग्रीकल्चरल ईयर, शॉर्ट में लिखेंगे नहीं तो टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा और वीडियो लंबी हो जाएगी। एग्रीकल्चरल ईयर, इंडिया में जो एग्रीकल्चरल ईयर, जैसे फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक चलता है, उसी तरह से एग्रीकल्चरल ईयर भी चलता है जुलाई से, आप फर्स्ट मान सकते हैं, फर्स्ट जुलाई से जून थर्टी तक। ये हो गया हमारा एग्रीकल्चरल ईयर। अब आप जानते हैं कि हमारे यहाँ वन एग्रीकल्चरल ईयर में थ्री क्रॉप्स, याद आ रहा है ये सुना हुआ ना नाम, ये नाम सुना सुना सा लगेगा आप लोगों को। सबसे पहले आता है खारिफ, राबी एंड जैद। आइए देखते हैं, शॉर्ट में लिखेंगे हम लोग।
खरीफ, रबी एंड ज़ायद, राइट। ध्यान से सुनिएगा, ये आपका जो आगे वाले चैप्टर में जो एग्रीकल्चर वाला चैप्टर है उसमें भी आपकी हेल्प करेगा। सो खरीफ में, खरीफ सीजन की जो क्रॉप कब सो करी जाती है? ये जुलाई में सो करी जाती है। और दोस्तों आप जुलाई से लेकर के इसका सीजन, इसका ड्यूरेशन होता है जुलाई से लेकर के अक्टूबर तक। शॉर्ट में लिखते हैं जुलाई से लेकर के अक्टूबर तक। इसमें कौन सी क्रॉप हम लोग ग्रो करते हैं? इसमें हम एक प्रोमिनेंट क्रॉप है, हम सारे लोग चावल खाते हैं, तो पैडी। इसमें हम पैडी सम, एक कॉन्सेप्ट को समझने में हेल्प करेगा, इसलिए हम लोग करें। ये ये क्रॉप कब, ये जुलाई में बारिश जो शुरू होती है साउथ वेस्ट मानसून से, राइट, उस समय क्रॉप हम ग्रो करते हैं। दूसरा राबी, राबी की सबसे, राबी का ग्रोइंग सीजन क्या होता है? राबी का होता है <clears throat> अक्टूबर टू मार्च अप्रैल तक चलता है। और फेमस क्रॉप कौन सी है? आप सारे परिचित, हम सारे रोटी खाते हैं, राइट। बोलते हैं कि भैया हम काम कर रहे हैं, कुछ लोग बोलते हैं ना कि भैया दो जून की रोटी के लिए काम कर रहे हैं, दो पेट भर दो रोटी मिल जाए, समथिंग लाइक दिस, इस तरह लोग बोलते हैं। तो बेसिकली रोटी हम सारे खाते हैं, इसलिए हम वीट को जानते हैं, गेहूं को जानते हैं, राइट। तो राबी का जो होता है वो सीजन अक्टूबर से लेकर के मार्च अप्रैल मान सकते हैं, मार्च अप्रैल तक ये वीट, वीट की एग्रीकल्चर होती है। हालांकि और ढेर सारे क्रॉप्स होते हैं, बट हम इतना समझते हैं जो एग्रीकल्चर वाला चैप्टर है उसमें हम लोग इसे और डिटेल में अच्छे से पढ़ेंगे। हम लोग एग्रीकल्चरल ईयर समझ रहे हैं, वन एग्रीकल्चरल ईयर क्या होता है। अब जैद, जैद का सीजन आता है दोस्तों, आप सारे लोग वाटरमेलन जानते हो, मस्क मेलन जानते हो, तो ये जायद की क्रॉप है, राइट। तो जायद की क्रॉप हमारी आप समझ लीजिए कि शॉर्ट में लिखते हैं अप्रैल, मई एंड जून आते, जून के लास्ट तक ये ख़त्म हो जाती है, राइट। तो ये हो गया हमारा एग्रीकल्चरल ईयर का हिसाब किताब। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है प्लीज़ कमेंट करें और बताएं कि आप लोग और क्या एक्सपेक्ट करते हैं और एक्सप्लेनेशन जो है उसको हम और बेटर कैसे कर सकते हैं। Please give me your valuable feedback. चलिए पहली स्लाइड पे फिर चलते हैं और जो छूटा हुआ पार्ट हो उसे कवर करते हैं। हम लोग यहाँ पे पहुंच गए थे, फैलो लैंड्स को पढ़ रहे थे। हम लोगों ने करंट फैलो लैंड पढ़ा और other than current fallow land पढ़ा, less than one year and between one to five year. ये कॉन्सेप्ट हमारा ओवर हो गया, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा पांचवा है, हमारा लास्ट है नेट सोन एरिया का कॉन्सेप्ट है और ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया का कॉन्सेप्ट है। इसे देखिए, इसे रट करके समझना तो आई थिंक कंफ्यूजन भरा रहेगा। इसे एक बार कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं और फिर देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। हम्म, सो पहले बोला कि नेट सोन एरिया क्या है। देखो जो एनसीईआरटी है हमारी जो बुक, उसमें नेट सोन एरिया की डेफिनेशन ही नहीं दी गई है। उसमें हमें सीधे ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया बता दिया, लिखा हेडिंग है नेट सोन एरिया, बट उसमें नेट सोन एरिया के बारे में कुछ नहीं बोला है, उसमें सीधे लिख दिया है ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया, राइट। तो देखते हैं नेट सोन एरिया क्या है। Net sown area is the the piece of land on which at least one crop, ध्यान दीजिए दोस्तों यही की है, at least one crop is sown and harvested. अब आप लोगों के दिमाग में बात आ सकती है कि सर जब किसी फार्मर के पास लैंड है ही तो बेवकूफी क्यों कर रहा है। अभी जो हम लोगों ने पढ़ा खारिफ, राबी, जायद, तीनों सीजन की क्रॉप को ग्रो करे, अपनी इनकम बढ़ाए, अपने लैंड जैसे इंपॉर्टेंट एसेट को जो फाइनाइट क्वांटिटी में अवेलेबल है उसको वेस्ट क्यों कर रहा है। दोस्तों इसका रीजन है, देखिए हमारी कंट्री में अभी जो इरिगेशन की फैसिलिटीज है रिमोट एरियाज तक नहीं पहुंच पाई है। और एक चीज और है, कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पे ट्यूबवेल्स आप लगा ही नहीं सकते। अब आप कहें अरे सर इतनी मॉडर्न टेक्नोलॉजी आगे कैसे नहीं लगा सकते? सच मानिए, क्योंकि वहां पे जो ग्राउंड वाटर का जो लेवल है इतना नीचे है कि पूछिए मत। और वहाँ की लैंड जो है, दूसरा एस्पेक्ट ये है कि उसका वहाँ की जो लैंड है इतनी अनइवन है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा यू नो आउटपुट नहीं निकलेगा। तो मतलब सारी कोशिशें कुल मिला के इनपुट कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगी और आउटपुट बहुत कम होगा, तो फिर धंधे के रूल के हिसाब से तो उल्टा हो गया। धंधे का रूल तो बोलता है भाई प्रॉफिट होना चाहिए, राइट। यहाँ प्रॉफिट नहीं होगा, यहाँ पे माइनस में जाएंगे, तो इसलिए कोशिशें नहीं की जाती हैं। सो बेसिकली दिमाग में बिठा लीजिए कि नेट सोन एरिया का मतलब जो वन एग्रीकल्चरल ईयर होता है, या तो उसमें से केवल एक ही क्रॉप वो हम निकालेंगे उसमें से, तभी वो नेट नेट सोन एरिया होगा। एक ही क्रॉप, चाहे वो राबी की ले लें, मोस्टली इसमें हम खारिफ की लेते हैं। क्यों? क्योंकि मानसून, साउथ वेस्ट मानसून आता है और बारिश होती है, बारिश में वो अलग अलग तरह की क्रॉप्स ग्रो करते हैं, जिसमें से एक है, आप लोग जानते हैं दोस्तों राजस्थान में वाटर की दिक्कत है, कौन सी क्रॉप है? मिलेट, राइट। उसको इरिगेशन की जरूरत नहीं पड़ती, वो बड़ा ही मजबूत टाइप का होता है, राइट।
ठीक है, अब हम लोग देखते हैं और इसको हम लोग ना एक एग्जाम्पल से भी समझेंगे। अच्छा, ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया क्या होती है देखते हैं। Area sown more than once, area sown more than once in an agricultural year. देखो हमारी एनसीईआरटी में क्या दिया हुआ है दोस्तों, एक बार नजर मारिए। हमारे एनसीईआरटी में दिया हुआ है, हेडिंग दिया गया है नेट सोन एरिया, लेकिन उसके बाद डिटेलिंग ये दी गई है कि area sown more than once, more than once in an agricultural year plus net sown area. Net sown area तो बताया ही नहीं, तो नेट सोन एरिया क्या है? नेट सोन एरिया वो एरिया है जिसपे हम वन एग्रीकल्चरल ईयर में एटलीस्ट वन क्रॉप ग्रो करेंगे और हार्वेस्ट करेंगे, तो ऐसे एरिया को नेट सोन, नेट सोन एरिया बोलते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, उसको ना एक एग्जांपल से हम लोग समझते हैं कि नेट सोन एरिया और ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया में क्या फर्क होता है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है दो नंबर का, क्या what is the difference between net sown area and grass crop, gross cropped area, दोनों में एक्सप्लेन करिए विद एग्जांपल, ये भी आ सकता है। एंड वन मार्कर में भी आ सकता है डिफाइन नेट सोन एरिया या असर्शन एंड रीजनिंग, किसी भी तरीके से आता है। बेसिकली अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आसानी से कर लेंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं और इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली एक फार्मर है मिस्टर गिरधर, ये फार्मर है मिस्टर गिरधर, ये पहले ग्रेटर नोएडा में रहते थे। ये बहुत बड़े लैंडलॉर्ड टाइप के हैं, इनके पास ढेर सारी ज़मीन है, तो बच्चों के पढ़ाई लिखाई के लिए दिल्ली शिफ्ट कर चुके हैं। और इनकी लैंड न केवल ग्रेटर नोएडा में है बल्कि इनके पास लैंड फरीदाबाद में भी है। इस एग्जाम्पल से हम लोग समझने वाले हैं net sown area and gross crop area, तो प्लीज पे अटेंशन। सो गिरधर जी के पास दो जगह लैंड है। पहले हम एक, एक डायग्राम बना लेते हैं सो दैट हम लोग समझ सकें। मैं डायग्राम बनाने में बहुत अच्छा हूँ, आप लोगों को हंसी आ सकती है एंड आप लोग सही भी हैं। देखिए जो मिस्टर गिरधर हैं, इनके पास, शॉर्ट में लिखूंगा बच्चों, इनके पास ग्रेटर नोएडा में भी लैंड है और इनके पास फरीदाबाद में भी लैंड है, राइट। इनके पास दो जगह लैंड है।
ग्रेटर नोएडा में इनके पास जो लैंड है वो 200 हेक्टेयर की है, 200 हेक्टेयर। और जो फरीदाबाद में इनके पास लैंड है वो 300 हेक्टेयर की है, राइट। बट प्रॉब्लम ये है कि जो इनकी ग्रेटर नोएडा वाली लैंड है, पूरी 2 हेक्टेयर लैंड है, वहाँ पे अज्यूम करते हैं समझने के लिए, वहाँ पे जो ग्रेटर नोएडा वाली इनकी जो 2 हेक्टेयर की लैंड है, वहाँ की लैंड पे वो एग्रीकल्चर या कल्टीवेशन तभी कर पाते हैं ओनली मानसून के टाइम पे, यानी केवल एक खरीफ की क्रॉप ग्रो कर पाते हैं। मैं यहाँ पे ये हाईलाइट नहीं कर रहा हूँ कि यूपी में इरिगेशन की व्यवस्था नहीं है, उस तरीके से आप लोग मत लीजिए, मैं केवल समझा रहा हूँ कॉन्सेप्ट को, राइट। तो इनका जो टू टू हंड्रेड हेक्टेयर का जो लैंड है उसमें वो केवल मानसून के टाइम ही एग्रीकल्चर कर पाते हैं, राइट। तो मानसून के टाइम पे ग्रेटर नोएडा में भी एग्रीकल्चर हो रहे हैं 200 हेक्टेयर के प्लॉट पे, और यहाँ फरीदाबाद में जो इनका लैंड है 300 हेक्टेयर का, वहाँ पे भी कर पाए, राइट। तो अब यहाँ पे हम लोग लिखते हैं बेसिकली, यहाँ नहीं लिखते हैं, वेट अगर मिटाऊंगा तो सारा मिट जाएगा, यहाँ पे लिख लेते हैं, हम लोग लिख लेते हैं net sown area and gross cropped area, right. यहाँ हम लोग समझेंगे। तो जो जुलाई वाली जो खरीफ की क्रॉप थी जुलाई वाली, वो दोनों जगह उन्होंने सो किया, ठीक है, 200 हेक्टेयर ग्रेटर नोएडा वाले में और 300 हेक्टेयर फरीदाबाद वाले में, राइट। तो इनका नेट सोन एरिया क्या होगा? नेट सोन एरिया होगा 500 हेक्टेयर्स। अभी समझाऊंगा कैसे 500 हेक्टेयर्स पे इन्होंने दोनों जगह एग्रीकल्चर कर ली, राइट। लेकिन अब जब इन्होंने जुलाई से अक्टूबर वाला जो सीज़न था खरीफ वाला, वो तो गया, अब आ गया अक्टूबर टू मार्च अप्रैल वाला, जिसमें बारिश तो होती नहीं है, राइट। यहाँ वाला जो इनका प्लॉट है, यहाँ पे इरिगेशन की फैसिलिटी नहीं है, तो अब इस पे न तो ये राबी की क्रॉप ग्रो करेंगे, कर सकते हैं चाह के भी, और न जायद की। इसको हम समझते हैं, ये हो गया हमारा जेड।
जैद, जैद की, राइट। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे राबी की भी क्रॉप ग्रो होगी और यहाँ पे खारिफ की तो पहले ही हो गई थी, यहाँ पे खारिफ की भी क्रॉप ग्रो हुई, यहाँ पे राबी की भी हुई और यहाँ पे जायद की भी क्रॉप ग्रो करी इन्होंने। अब समझते हैं। सो पहले वाले सीजन में यानी बारिश वाले सीजन में, <clears throat> खरीफ वाले सीजन में तो पूरे फाइव हेक्टेयर लैंड पे इन्होंने एग्रीकल्चर करी, लेकिन राबी वाले सीजन में जो ग्रेटर नोएडा का इनका प्लॉट था उसमें इरिगेशन फैसिलिटी राबी के सीज़न में और जायद के सीज़न में इरिगेशन फैसिलिटी न होने की वजह से ग्रेटर नोएडा वाले प्लॉट पे जो उनका टू हेक्टेयर का है उस पर इरिगेशन नहीं हो पाई, यानी इरिगेशन की फैसिलिटी न होने की वजह से एग्रीकल्चर नहीं हो पाई, कल्टीवेशन नहीं कर पाए। बट जो इनका फरीदाबाद वाला थ्री हंड्रेड हेक्टेयर का पैच ऑफ लैंड है उस पर इन्होंने यहाँ पे वीट, वीट ग्रो किया। और यहाँ पे सपोज मान लीजिए शॉर्ट में लिख रहा हूँ, मस्क मेलन एंड वाटरमेलन इन्होंने ग्रो किया जो हम सारे खाते हैं। अब हम समझते हैं कि ग्रॉस क्रॉप, इनका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया क्या होगा। अब देखो रिपीट हुआ, राबी में भी ग्रो हुआ और जायद में भी ग्रो हुआ। कितना है? थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड लैंड वही है बट रिपीटिशन हो रहा है ना, थ्री हंड्रेड राबी के सीजन में एंड थ्री हंड्रेड हेक्टेयर इनका जायद के सीजन में ग्रो किया, तो कितना हो गया? सिक्स हंड्रेड ये हो गया, सिक्स हंड्रेड हेक्टेयर ये प्लस फाइव हंड्रेड जो इन्होंने खारिफ में किया था, टू हंड्रेड ग्रेटर नोएडा में और थ्री हंड्रेड हेक्टेयर पे फरीदाबाद में, जो कि इरिगेशन फैसिलिटी यहाँ भी अवेलेबल थी, यहाँ पे तो यहाँ भी अवेलेबल थी और यहाँ, यहाँ पे तो उन्होंने ट्यूबवेल लगा ही रखा है, यहाँ पे तो इन्होंने ट्यूबवेल लगा ही रखा है, तो यहाँ तो तीनों क्रॉप ले रहे हैं और खूब पैसे कमा रहे हैं, राइट। तो अब देखते हैं प्लॉट ऑफ लैंड उतना ही है, थ्री हंड्रेड हेक्टेयर का ही है, लेकिन उन्होंने राबी में भी थ्री हंड्रेड पे ग्रो करी और जायद में भी करी, तो ये टोटल कितना हो गया? सिक्स हंड्रेड। अगर इस सिक्स हंड्रेड में हम फाइव हंड्रेड और ऐड कर दें, यहाँ पे फिर से लिखते हैं सिक्स हंड्रेड वो हो गया जो उन्होंने राबी और जायद में करा, और फाइव हंड्रेड हमारा जो खारिफ में किया था, जो मानसून के टाइम पे किया था, तो यहाँ पे टोटल अब हमारा ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया कितना हो जाएगा?
1100 हेक्टेयर। तो हमारा ग्रॉस क्रॉप एरिया हो जाएगा 1100 हेक्टेयर। आई होप आप लोगों को समझ में आया। तो नेट सोन एरिया जैसा कि डेफिनेशन में भी था, नेट सोन एरिया क्या होता है? नेट सोन एरिया का मतलब वो एरिया जिसमें वन एग्रीकल्चरल ईयर में एटलीस्ट वन क्रॉप हम ग्रो करें और हार्वेस्ट करें, ठीक है। तो ये है net sown area and gross crop area का कॉन्सेप्ट, राइट। दोस्तों आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। एंड आज के लिए इतना ही। एंड थोड़ा सा क्या हम लोग क्विक रिकैप करें क्या पहले वाले टॉपिक का। अभी तो हम लोगों ने इसमें पढ़ा Landutilisation, पहले वाला टॉपिक क्या था, क्या था हमारे इससे पहले वाले? लैंड रिसोर्सेस। थोड़ा सा क्विक रिवीजन करते हैं। लैंड रिसोर्सेस हम जानते हैं थ्री रिलीफ फीचर्स में हमें हमारी कंट्री में अवेलेबल है। फटाफट करेंगे। थ्री रिलीफ फीचर्स कौन कौन से हैं आप लोग उसे कमेंट बॉक्स में बताएं, और ये भी बताएं कि वो कितने परसेंटेज में अवेलेबल है और उस पर हम उनसे हमारा क्या बेनिफिट होता है। जो थ्री रिलीफ फीचर्स हैं उसको हम पीएमपी, हिंट दे रहा हूं आप लोगों को, पीएमपी के नाम से भी जानते हैं, और वो अलग-अलग परसेंटेज में अवेलेबल हैं और उनसे हमारा, वो हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख करके रिप्लाई करें। आप लोगों की रिप्लाई का इंतजार रहेगा। Thank you so much. कितने मिनट हुए?